Hello everyone, welcome back to gardening fire. और फ्रेंड्स, हम जो है फरवरी और मार्च में हम किन बल्ब के वाले पौधों को लगा सकते हैं, आज मैं उनके नाम सेलेक्ट कर रही हूँ, आपको बताने जा रही हूँ। फर्स्ट नंबर पर आता है हमारा ये कैना लिली का बल्ब और ये देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावर होता है इसमें। मेरे पास ये येलो कलर का है और मैंने ये अपने पॉट में से निकाल कर इसको मैं डिवाइड कर रही हूँ, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगी। इस तरीके से इसके बल्ब होते हैं, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। एक बल्ब से ही आप काफ़ी सारे बल्ब तैयार कर सकते हैं, यानी कि प्लांट अलग-अलग सेपरेट करके भी तैयार कर सकते हैं। इसमें अगर एक एक बल्ब लगाएंगे तो वो अगले साल तक मल्टीप्लाई होकर आपके पास बहुत सारे बल्ब तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, मैंने इसमें से एक प्लांट अलग किया है और मैं और भी बल्ब अलग कर रही हूँ और बहुत ही खूबसूरत फ्लावर होता है ये। आ, आप इस टाइम पर इन बल्ब को ग्रो कर सकते हैं।
नेक्स्ट बल्ब है हमारा स्पाइडर लिली का बल्ब और ये देखिए बहुत ही सुंदर प्लांट है, इसमें वाइट कलर का फ्लावर निकलता है। ये बल्ब जो है मैंने एक प्लांट, एक यानी कि पफ इसका मैंने किसी से लिया था और उसी से मेरे इसमें तीन से चार बल्ब हो चुके हैं और मैं इनको सेपरेट करके भी लगाऊंगी। इस तरीके के इसके बल्ब होते हैं, ज़्यादा मोटे नहीं होते हैं, इस टाइप के होते हैं। आप इनको मिट्टी में आसानी से लगा सकते हैं और वाइट कलर का इसमें फ्लावर आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा रेन लिली। रेन लिली के बल्ब को भी आप इस टाइम पर ग्रो कर सकते हैं। वैसे इसके बल्ब को साल में कभी भी ग्रो किया जा सकता है, लेकिन आप मार्च, अप्रैल और मई से पहले ही इन बल्ब को ग्रो कर लेंगे तो जो बरसात का सीज़न होगा उस टाइम पे आपको इससे फ्लावरिंग बहुत अच्छी मिल जाएगी। कभी-कभी ये होता है हमारे बल्ब हेल्दी होते हैं तो टाइम से पहले भी फ्लावरिंग करने लगते हैं। बीच में साल में कई बार बीच में बरसात होती है तो उस टाइम पे हमारे जो प्लांट है, हमारे प्लांट इसमें फ्लावरिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। ये देखिए, मैंने ये एक प्लांट लिया था, ख़रीदा था, उसी से मेरे इतने सारे बल्ब तैयार हो चुके हैं। ये दो साल हो गया था मेरे एक ही पॉट में, तो इसकी रूट बाउंड हो चुकी थी, तो मैं इनको सेपरेट करने के लिए मैंने इसको निकाला है। और देखिए आप, इसमें कम से कम सौ सौ से ज़्यादा बल्ब तैयार हो चुके हैं। और इसके बल्ब ज़्यादा मोटे नहीं होते, बहुत ही छोटे, जैसे लहसुन की कली होती है मोटी वाली, इसी टाइप के ये बल्ब होते हैं। और ये देखिए, आप देख सकते हैं किस तरीके की एक साथ जकड़े हुए बल्ब हैं। इनको अलग करने में भी काफ़ी टाइम लग जाएगा और मैं इनको अगर चाहूँ तो काफ़ी सारे प्लांट इनसे तैयार कर सकती हूँ। नेक्स्ट बल्ब है हमारा क्लेडियम का। क्लेडियम एक ऐसा प्लांट है, ये फ्लावरिंग तो नहीं करता लेकिन फोलिएज वाला प्लांट है और इस टाइप के इसके बल्ब होते हैं। देखिए इसमें मेरे ये तीन से चार बल्ब निकले हैं जो कि मैंने ग्रो किए थे। इनको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ तो ये मल्टीप्लाई होने में अभी इनको टाइम लगेगा, तो मैंने इनको इसलिए निकाला, मैं इनकी दोबारा से रिपोर्टिंग कर रही हूँ।
और ये सर्दियों में जो है जाते हैं, इनकी लीफ सारी जो है गिर जाती हैं, तो इसलिए इनको दोबारा से हमें रिपोर्ट करना पड़ेगा।
में चले
और इसमें देखिए आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बहुत ही सुंदर कलर होते हैं, इसकी बहुत ही सुंदर लीव्स होती हैं। बिना फ्लावरिंग के भी ये प्लांट इतना खूबसूरत लगता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। मेरे पास ये एक ही कलर के बल्ब हैं और ये जो मैंने ऑनलाइन मंगाए थे। सभी बल्ब ज़्यादातर आसानी से हमें ऑनलाइन मिल जाते हैं और ज़्यादा रेट नहीं है इनका। ये 165 में मैंने पाँच बल्ब मंगाए थे। नेक्स्ट बल्ब है हमारा फुटबॉल लिली। फुटबॉल लिली का बल्ब देख सकते हैं, ये थोड़ा प्याज नुमा यानी मोटा होता है इस टाइप से और इसमें बहुत ही अच्छा फ्लावर होता है। एक स्टिक पर एक ही फ्लावर निकलता है। लिली के बल्ब ज़्यादातर साल में एक बार ही, एक से दो बार ही फ्लावरिंग करते हैं। नेक्स्ट बल्ब है हमारा ये डे लिली का बल्ब। डे लिली के बल्ब देखिए इस तरीके से जैसे इसी टाइप से ये बल्ब होते हैं। ये छोटे-छोटे बल्ब इसमें एक साथ लगे हुए होते हैं। हमें इनको सिर्फ मिट्टी आप सैंडी सॉइल मिला के आप इसकी मिट्टी तैयार कर लीजिए और इन बल्ब को उसमें दबा दीजिए। वाटरिंग का थोड़ा ध्यान रखिए बल्ब ताकि गले ना। सभी बल्ब के पौधों में वाटरिंग का ही ध्यान रखा जाता है, वरना ये बल्ब गल जाते हैं। इनके फूल आप देख सकते हैं कितने सुंदर फूल हैं और काफ़ी कलर रंगों में ये फूल देखने को मिलते हैं। इसमें हमारे सीड्स भी बनते हैं। देखिए ये सीड्स भी बने हुए हैं। ये प्लांट जो है सीड से भी आसानी से ग्रो हो जाता है, लेकिन सीड्स के मुकाबले आप बल्ब ग्रो करेंगे तो वो जल्दी से ग्रो हो जाएँगे और बल्ब हमारे मल्टीप्लाई होते रहते हैं। उनमें हमें हमारी काफ़ी जो है आसानी होती है उनको सेपरेट करने में। नेक्स्ट बल्ब है हमारा ग्लोरिसा लिली का और ये देखिए ये एक जड़ नुमा बल्ब है। हम इसको वैसे जड़ भी कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर आम भाषा में ये बल्ब ही बोले जाते हैं। और इसके ये लंबी ऐसी होती है इसके बल्ब, जैसे स्पाइडर लिली के ट्यूबर्स होते हैं इसी टाइप से ये बल्ब होते हैं। इसे अग्निशिखा भी कहा जाता है और इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा होती हैं और इसके फ्लावर बहुत ही सुंदर काफ़ी कलर रंगों में देखने को मिलते हैं। देखिए इस टाइप का फ्लावर होता है, बहुत ही सुंदर फ्रेगनेंस वाला फ्लावर होता है। इसको लगाकर आप अपने गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। नेक्स्ट बल्ब आता है हमारा जिंजर लिली। जिंजर लिली के बल्ब को आप अगर काट काट कर थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में भी लगाएंगे तो भी ये ग्रो हो जाता है। और ये देखिए बिल्कुल अदरक नुमा, अदरक की तरह ही इसका बल्ब होता है। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत फ्लावर इसमें प्रोड्यूस होता है। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इसको मॉइस्चर बहुत पसंद होता है। ये देखिए कितने अच्छे फ्लावर इसमें खिलते हैं। ये भी काफ़ी कलर रंगों में आपको देखने को मिल जाएंगे। टाइम पर आप इन बल्ब को ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं, सभी साइट्स पर ये आसानी से मिल जाएगा।
नेक्स्ट बल्ब है हमारा वाटर लिली। वाटर लिली के बल्ब को भी आप इस टाइम पर ग्रो कर सकते हैं। लिली के बल्ब आप आर्टिफिशियल पॉन्ड तैयार कर कर इसके बल्ब ग्रो कर सकते हैं। ये भी देख सकते हैं आप, काफ़ी कलर रंगों में मिलते हैं। जैसा कि कमल के फूल होते हैं उसी तरीके से ये भी काफ़ी सुंदर देखने में लगते हैं। ये देखिए आप, ये ऐसे एक पॉन्ड में इस तरीके से ये सारे में फैल जाता है। इस बल्ब को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट बल्ब है हमारा कैला लिली का बल्ब और ये भी आप इस टाइम पर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इन बल्ब में स्प्राउटिंग हुई रहती है तो वो बल्ब का, काफ़ी जल्दी फ्लावरिंग करते हैं। ये बल्ब थोड़ा कॉस्टली होता है और इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड करें। इस टाइम पर सभी अमेज़ोन या और भी साइट्स पर आप ये बल्ब मंगा सकते हैं। इसके प्राइस कम से कम सौ से डेढ़ सौ तक के एक बल्ब के भी होते हैं। ये फ्लावर काफ़ी कलर रंगों में मिलता है और इसका यूज़ बुके बनाने में भी किया जाता है और गिफ्टिंग पर्पज़ के लिए काफ़ी सुंदर होता है। नेक्स्ट बल्ब है हमारा रजनीगंधा का। इस टाइम पर आप रजनीगंधा को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसके भी जो बल्ब हैं नर्सरी पे आसानी से मिल जाते हैं और बहुत ही कम प्राइस में ये मिलते हैं। इसके फ्लावर में बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस होती है, ये स्टिक नुमा होते हैं और बहुत ही सुंदर वाइट कलर के फ्लावर होते हैं।